कि जैसे पिछले समय किसान मन के ऋण माफी करे रहे, हमार फिर से सरकार बनाओ, किसान मन के ऋण माफी होई, किसान मन के ऋण माफी होई।
नमस्कार, मैं हूं आकांक्षा और इस वक्त आप मुझे देख रहे हैं IBC24 के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में। जी हां, ये इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है। सीएम भूपेश बघेल ने अब से थोड़ी देर पहले ये ऐलान किया है कि अगर फिर से कांग्रेस की सरकार बनती है छत्तीसगढ़ में तो एक बार फिर से कर्ज माफी होगी। और आपको याद होगा कि कर्ज माफी ही भूपेश बघेल और कांग्रेस की तरफ से मास्टरस्ट्रोक चला गया था जब साल 2018 में कांग्रेस की सरकार छत्तीसगढ़ में बनी थी और 15 सीटों के अंदर ही भाजपा सरकार सिमट गई थी। तो साल 2018 का वो चुनाव तो आपको याद होगा, उस दौरान यही कहा गया कि कर्ज माफी मास्टरस्ट्रोक है, जिस पर किसानों ने पूरा भरोसा जताया भूपेश बघेल पर, उनकी सरकार पर, कांग्रेस के ऊपर। और फिर से हमने देखा कि किस तरह से आज सीएम भूपेश बघेल ने छत्तीसगढ़ के सक्ती में ये बड़ा ऐलान किया है। तो ऐसे में ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि आखिर आप इस उनके चुनावी वादे को लेकर के क्या सोचते हैं। अब देखिए, अब आप सोच रहे होंगे कि अभी आचार संहिता लागू हुई है तो क्या ऐसे में ये घोषणा नहीं हुई? तो देखिए, इसे घोषणा नहीं कहते, इसे चुनावी वादा कहा जाता है कि अगर हमारी सरकार बनती है तो हम कर्ज माफी करेंगे। और हम सभी जानते हैं कि कर्ज माफी के सहारे से ही कांग्रेस ने एक बार फिर से सत्ता में वापसी की थी और इस बार फिर से मास्टरस्ट्रोक चला है सीएम भूपेश बघेल ने। तो आप उनके इस चुनावी वादे को लेकर के क्या सोचते हैं वो भी आप जरूर कमेंट कीजिएगा। आपको लगता है कि क्या वाकई इससे जो कहा जा रहा था कि शायद इस बार बीजेपी और कांग्रेस में कांटे की टक्कर होने वाली है, तो क्या आपको लगता है कि इससे एक बार फिर से कांग्रेस लीड ले लेगी? क्या बीजेपी को बहुत पीछे वो धकेल देगी? क्योंकि हम सभी जानते हैं कि जो किसान हैं, अन्नदाता हैं, जो ग्रामीण क्षेत्र के वोटर्स हैं, वो कोर वोटर्स हैं कांग्रेस के। क्योंकि अभी हम बहुत सारी रिपोर्ट्स रायपुर की देख रहे हैं, उसमें जितने भी शहरी क्षेत्र है उसमें 60% जनता है वो ये कह रही है कि हाँ वाकई वो बीजेपी के साथ जाना चाहती है, क्योंकि उन्हें नहीं लगता कि भूपेश बघेल सरकार ने शहरी क्षेत्रों के लिए कुछ ज़्यादा किया हो। वो किसानों के लिए तो काम कर रहे हैं, गाँव में काम कर रहे हैं, ग्रामीण परिवेश के लिए काम कर रहे हैं, लेकिन शहरों के लिए काम नहीं कर रहे हैं। और देखिए, किसानों के लिए आज फिर से एक बेहद बड़ा चुनावी वादा किसान कर्ज माफी का सीएम भूपेश बघेल ने किया है। एक बार फिर से हम आपको उनका बयान सुनवाते हैं, उसके बाद आगे हम चर्चा करेंगे।
कि जैसे पिछले समय किसान मन के ऋण माफी करे रहे, हमार फिर से सरकार बनाओ, किसान मन के ऋण माफी होई।
देखिए, यही वो बयान है जो आज की सबसे बड़ी खबर है। मास्टरस्ट्रोक चला है सीएम भूपेश बघेल ने। उसके बाद जाहिर सी बात है बीजेपी अब इसे चुनावी घोषणा बता रही है, चुनावी वादा वो उन्हें बता रही है। चुनावी वादा है, देखिए जब चुनाव का साल रहता है, चुनाव के मुहाने पर प्रदेश है, 7 नवंबर को पहले चरण का मतदान है और 17 नवंबर को दूसरे चरण का मतदान होना है। तो उससे पहले आप देखिए कि किस तरह से सीएम भूपेश बघेल ने ये मास्टरस्ट्रोक चला है। तो क्या ये मास्टरस्ट्रोक काम करेगा? बीजेपी इसके बारे में क्या बोल रही है वो भी हम आपको सुनवाते हैं। प्रतिक्रिया आप सुनिए बीजेपी की।
इनकी अब कोई घोषणाओं का कोई असर नहीं होना है।
झूठ बोलने वाली सरकार, भ्रम फैलाने वाली सरकार, जितने वादे पहले किए हैं उसको एक को भी पूरा नहीं किया। हर वर्ग की चप्पल घसवाया इन्होंने।
क्योंकि पिछले बार उनके कर्जा माफी की घोषणा से किसान अपने आप को ठगा हुआ महसूस कर रहा है, है ना। और वैसे ये ख्याली पुलाव है, सत्ता वत्ता मानी रहे।
तो देखिए, बीजेपी कह रही है कि इससे ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है इस बार, क्योंकि जनता और किसान congress के छलावे में नहीं आने वाली है। अब ये तो वक्त ही बताएगा, क्योंकि अब जो गेंद है वो किसानों के पाले में है। एक बार फिर से चुनावी वादा तो कर दिया गया है, लेकिन क्या इस बार वाकई किसान भरोसा जताएंगे भूपेश बघेल सरकार पर और भूपेश बघेल के इस चुनावी वादे पर? आपको क्या लगता है, कमेंट करके आप जरूर कीजिए, यहाँ पर अपनी राय दे सकते हैं। देखिए, किसी भी तरह अब जो congress है डैमेज कंट्रोल पर जुटी हुई है, क्योंकि 90 विधानसभा सीटों पर congress ने अपने प्रत्याशियों का ऐलान कर दिया है। कल ही 7 सीटों पर प्रत्याशियों का ऐलान हुआ है, 4 विधायकों के टिकट कल काटे गए हैं, यानी कि जो भी एंटी इनकम्बेंसी की उन्हें खबरें मिल रही थी, 22 विधायकों के भी टिकट काटे गए हैं 90 विधानसभा में। तो ऐसे में आप समझ सकते हैं कि 90 में से 22 विधायकों के अगर टिकट काटे गए तो कहीं ना कहीं जनता इन विधायकों के कामकाज से नाराज है। अब उस नाराजगी को कैसे कम करना है, क्या उसके लिए ये कदम उठाया गया है? क्या आपको ऐसा ही लगता है? तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा। और धान खरीदी को तो हम देख ही रहे हैं कि हर साल नए नए रिकॉर्ड्स धान खरीदी को लेकर के सरकार बना रही है। हर साल जो टारगेट है वो ज़्यादा बढ़ाया जाता है। चुनावी साल में इस टारगेट को और बढ़ाया गया और इवन जो मंत्री हैं कई ये कह चुके हैं कि 3400 प्रति क्विंटल के हिसाब से धान खरीदी की जाएगी। हालांकि अभी तक परफेक्ट रेट, एग्जैक्ट रेट सामने नहीं आया है और 1 नवंबर से धान खरीदी शुरू होने ही वाली है। और उससे पहले सीएम भूपेश बघेल ने आज ये बेहद बड़ी खबर दी है और बेहद बड़ा उन्होंने आज ये ऐलान किया है, चुनावी वादा किया है कि अगर हम सरकार में आते हैं तो फिर से किसानों का कर्ज माफ होगा। तो किसानों के लिए खुश खबर है कि अगर वो congress को वोट देते हैं तो शायद देखिए हो सकता है कि कर्ज माफी एक बार फिर हो और उनके ऊपर जितना भी कर्ज है वो हट जाएगा। आपकी क्या प्रतिक्रिया है, कमेंट करके आप अपना सुझाव जरूर दें। और इस तरह के वीडियोस अगर आपको पसंद आते हैं तो IBC24 को हर एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।